तो हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel gorakshtechsupport पे। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से कि यहाँ पर youtube पे ना short video हम कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे बनाते हैं। यदि आप बिगनर हैं, नए हैं, तो बहुत ही अच्छे से आपको सिखाने वाला हूँ कि youtube पे हम कैसे short video क्रिएट करते हैं और कैसे उसमें आ, मतलब टाइटल लिखते हैं, हैशटैग कैसे लगाते हैं, वीडियो का मेन टैग कैसे देते हैं, सारा कुछ आपको बताऊँगा। फिल्टर वगैरह, म्यूजिक वगैरह, मतलब कुछ छोड़ने वाला नहीं हूँ। बेसिक से लेके पूरा अपर तक आपको सारा कुछ बताऊंगा। और वीडियो हमारी अच्छी लगेगी तो सपोर्ट करिएगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि आपके लिए मैं रोजाना अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आया करता हूं। तो बिना किसी देर के इस वीडियो को करूंगा शुरू और मैं आपको यह उम्मीद देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद कोई दूसरी वीडियो आपको नहीं देखनी पड़ेगी और इसी वीडियो से आप सीख जाएंगे कि कैसे short video क्रिएट करते हैं, कैसे अपलोड करते हैं, सारा कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में फुल एकदम जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को बिना किसी देर के कर लेते हैं दोस्तों ना यहाँ पर शुरू। तो दोस्तों यहाँ पे लाइव स्क्रीन पर हम हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और youtube पर short video kaise हम बनाते हैं आइए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने मोबाइल फ़ोन में youtube ऐप को ओपन करना है और आप अपना चैनल वगैरह पहले लॉगिन कर लेना है, ठीक ना। तो आपका चैनल वगैरह लॉगिन ही होगा। अब यहाँ से आपको कैसे वीडियो बनाना है मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पर प्लस का आइकन दिखेगा, तो इस प्लस के आइकन पर आपको क्लिक करना है। प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा क्रिएट अ शॉर्ट का, तो क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक करना है। जैसे क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह वाला पेज आएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग करना आए, मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सी सेटिंग है। सबसे पहले तो यहाँ पर जो पहले पे मिलता है यहाँ पे, इससे कैमरा आगे पीछे होता है, ठीक है। इस पर क्लिक कर देंगे तो कैमरा फ्रंट वाला चालू हो जाएगा, इसी पर क्लिक कर देंगे तो कैमरा बैक वाला हो जाएगा, ठीक ना। यह पहला हो गया। इसके नीचे एक ऑप्शन है वन एक्स लिखा है जिस पे, इस पर क्लिक करेंगे तो आप फास्ट मोशन स्लो मोशन वाली वीडियो बना सकते हैं। जैसे यदि एक के इधर देखेंगे 0.5 या 0.3 जो है, इससे स्लो मोशन होता है, और जो टू एक्स थ्री एक्स लिखा है इससे फास्ट मोशन होता है, और वन एक्स पे हमारी नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड होती है, तो हम नॉर्मल रहने देते हैं। तीसरे नंबर पे आ जाता है टाइमर। यदि इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आप अपना टाइमिंग वगैरह सेट कर सकते हैं, काउंट डाउन वगैरह सेट कर सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपने वीडियो का जो भी है आप टाइमिंग वगैरह यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक ना। तो मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ काउंट डाउन को यहाँ से। और उसके बाद यहाँ पे नीचे, इसके नीचे एक आता है फिल्टर का ऑप्शन चौथे नंबर पे, सॉरी यहाँ पे चौथे पे आता है आपका ग्रीन स्क्रीन। यदि इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं ग्रीन स्क्रीन वगैरह आ जाता है, और आप चाहें तो अपने फ़ोटो वगैरह का भी ग्रीन स्क्रीन बनाकर और आप उसमें वीडियो लाइव कर सकते हैं। तो ये हम लोग के यूज के लिए नहीं है, इसको मैं बैक कर देता हूँ, ठीक है, डन कर देता हूँ। अब आता है हमारा चौथे नंबर पर एक ऑप्शन फिल्टर का, तो हम फिल्टर पे क्लिक करेंगे और जो भी यहाँ पर देख सकते हैं रीटच वगैरह करने पे फिल्टर वगैरह रीटच वगैरह है, ये ऑन ऑफ हो जाता है, ठीक ना। इसको आप अपने अनुसार कर सकते हैं, यह वीडियो में इफेक्ट डालने के लिए है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारा एक ऑप्शन है इसके नीचे चौथे नंबर पे, यह भी फिल्टर का है, इस पर क्लिक करेंगे तो तरह तरह के फिल्टर मिलेंगे जो वीडियो की अलग अलग क्वालिटी देते हैं, और इसके आप एनिमेशन को घटा बढ़ा यहाँ से सकते हैं जितना फिल्टर लगाना है। तो इसमें से आप, मैं यहाँ पे पब पे क्लिक करता हूँ, पब वाली वीडियो काफ़ी अच्छी होती है, तो पब पे लेने के बाद मैं डन करता हूँ, ठीक ना।
अब इसके नीचे एक एरो दिखेगी, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपने फ्लैश को यहाँ पे चालू कर सकते हैं यहाँ से, और चाहे तो यहाँ से अपने फ्लैश को बंद भी कर सकते हैं। और उसके बाद एक लाइटिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप लाइटिंग को यहाँ पे देख सकते हैं, लाइटिंग को सेट वगैरह कर सकते हैं, ठीक ना। फिर यहाँ पे मैं फ्लैश को यहाँ से बंद ही कर दूँ ताकि अच्छी से वीडियो रिकॉर्ड हो सके, ठीक ना। यह हो गया इतना सेटिंग यहाँ से। अब ऊपर आपका टाइमर है, आप कितने सेकंड की वीडियो बनाना चाहते हैं। यदि पंद्रह पे क्लिक करेंगे तो यह बढ़ जाएगा, साठ हो जाएगा, फिर कर देंगे तो पंद्रह हो जाएगा। तो यह पंद्रह या साठ आप इस तरह से सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पंद्रह सेकंड सेट कर लेता हूँ, ठीक ना। अब देखिए अब बात आगे आती है। ऊपर यहाँ पे ऐड साउंड का ऑप्शन है, ऐड साउंड पे क्लिक करके आप जो मन पसंदीदा गाना आपको लेना है, आप अपना मन पसंदीदा गाना यहाँ से सर्च बार सर्च भी कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर बहुत सारे गाने हैं, इनको प्ले करके आप सुन भी सकते हैं, तो सेव्ड सॉन्ग में चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ से यही गाना हिट है इस टाइम, इसे ही ले लेता हूँ और यहाँ से राइट करता हूँ, ठीक ना। लग गया गाना, देख सकते हैं ऊपर, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए अब हमें वीडियो शूट करना है। यदि आपके पास गैलरी में वीडियो है तो यहाँ पे गैलरी पे क्लिक करिए और गैलरी से आपको अपनी वीडियो ले लीजिए जिसे शॉर्ट के रूप में आप बनाना चाहते हैं, डालना चाहते हैं। बट हम यहाँ पे लाइव रिकॉर्ड करके आपको दिखाऊंगा। तो देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं रिकॉर्डर यहाँ पे चालू है, इस पर क्लिक करेंगे, ऐसे दबा के रखेंगे और यहाँ पे देखिए वॉल्यूम वगैरह तेज़ है, मैं स्लो कर लूँ नहीं तो कॉपीराइट आ जाएगा। और ऐसे ऐसे जैसे आपको वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करनी है अपनी वीडियो को, आप रिकॉर्ड कर लीजिए जितना भी सेकंड के आपको वीडियो बनाना है, ठीक है। तो मैं कम्प्लीटली यहाँ पे रिकॉर्ड वगैरह अपनी वीडियो कर रहा हूँ शॉर्ट वाली, और हमारी वीडियो कंप्लीट यहाँ से रिकॉर्ड हो गई, ठीक ना। रिकॉर्ड होने के बाद अब हमें इसे एडिट करना है, ठीक ना। एडिट कैसे करना है मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक ना। तो एडिट करने के लिए देखिए हमें क्या करना है, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन है, टेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसमें कुछ लिख सकते हैं। जैसे मैं लिख लेता हूँ हाय व्हाट्सअप कुछ भी, तो यहाँ पे डन कर देंगे। और यहाँ पे इसको एडिट भी कर सकते हैं आप क्लासिक में या लाइट में या यहाँ से बोल्ड में, या इस तरह से बहुत सारे फिल्टर हैं, आप यहाँ से अपने अनुसार कर सकते हैं। जो भी कलर देना चाहें कलर दे सकते हैं, यहाँ से नीचे बहुत सारे कलर हैं, ठीक ना। तो इस तरह से वीडियो को आप सजा सकते हैं अच्छे से ना। देखिए यहाँ पे अच्छा लग रहा है ना। और यहाँ से हम स्टाइल को बदल देते हैं, ठीक ना। यहाँ पे ब्रश स्टाइल, टाइपराइटर है, इस तरह से हमें अच्छा लग रहा है। मैं डन करता हूँ यहाँ पे, देखिए यहाँ पे लग गया। इस तरह से आप लिख सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है टाइमलाइन का, तो आप टाइमलाइन भी यहाँ पे क्लिक करके अपनी टाइमलाइन को घटा मतलब घटा बढ़ा सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं इसको, गाना वगैरह को या अपनी वीडियो वगैरह को कम ज़्यादा कर सकते हैं आप, ठीक ना। जितना चाहे इतना घटा बढ़ा सकते हैं। कुछ कट वगैरह करना है तब इसके लिए फिल्टर आप यहाँ से भी लगा सकते हैं, कोई फिल्टर यदि आप इसे बदलना चाह रहे हैं तो फिल्टर यहाँ से बदल भी सकते हैं। मैं यही रहने देता हूँ सॉफ्ट वाला, ठीक ना, डन करता हूँ। अब हमारी वीडियो रेडी है जाने के लिए। अब हमें नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद अब हमें क्या करना है, वीडियो का टाइटल देना है, ठीक ना। तो जैसे मेरा गाना है नैयो लगदा और इसमें एक हैच लगा के, हैच का चिन्ह लगा के और यहाँ पे आपको लिखना होगा S H O R T S, ठीक ना, जिससे वीडियो काफ़ी लोगों तक पहुँच सके। शॉर्ट्स लिखना है। विजिबिलिटी को आप प्राइवेट भी रख सकते हैं, पब्लिक भी रख सकते हैं। मैं अभी प्राइवेट इसे रखता हूँ, ठीक ना। और उसके बाद आपको क्या करना, सेलेक्ट ऑडियंस है, इस पर क्लिक करिए और no it's not made for kids पे क्लिक करके, और मतलब बच्चों के लिए आप वीडियो नहीं बड़ों के लिए बना रहे हैं, इसे सेट करना होता है तो मैंने कर लिया। अब यहाँ पे अपलोड साइट पे क्लिक कर देना है। जैसे अपलोड साइट पे क्लिक करेंगे, अब आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर में और यहाँ से एक ऐप की आपको सहायता लेना होगा। हो सकता है आप पहले इंस्टॉल भी किए हों, जिसका नाम है वाई टी स्टूडियो, ठीक ना। तो आपको सर्च करना है वाई टी लिख के वाई टी स्टूडियो देख सकते हैं, इसे ही आपको डाउनलोड करना है। तो मैं इसे ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ। तो अब आपको इसी ऐप में आ जाना है वाई टी स्टूडियो को, ठीक ना। तो मैं वाई टी स्टूडियो के यहाँ से ओपन कर लिया। इसमें भी आपको अपना चैनल वगैरह ऑटोमेटिक आपका आ जाता है, लॉगिन हो जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटेंट का एक ऑप्शन होगा, तो कंटेंट पे क्लिक करिए। कंटेंट पे क्लिक करने के बाद आपकी वीडियो यहाँ पे अपलोड होकर आ गई रहती है। आपको मैं लाइव दिखाऊंगा और आप यहाँ से वीडियो को पब्लिक करना होगा। देखिए अभी यहाँ पे अपलोडिंग चल रहा है, अभी अपलोड कुछ ही सेकेंडों में हो जाएगी। जैसे हम ऐसे रिफ्रेश करेंगे तो देख सकते हैं रिफ्रेश हो रहा है और वीडियो यहाँ से गायब हो जाएगी। गायब क्यों हो रही है? क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट वाले सेक्शन में आ गई। यहाँ पे देखिए ऊपर शॉर्ट लिखा है ना, तो शॉर्ट पे क्लिक कर दीजिए। शॉर्ट पे जैसे क्लिक करके एक बार ऐसे रिफ्रेश करेंगे तो आपकी वीडियो यहाँ पे शॉर्ट वाले सेक्शन में आ जाएगी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर पेंसिल का आइकन आएगा, तो पेंसिल पे क्लिक करिए। और यदि आप इसका कुछ फोटो वगैरह थंबनेल वगैरह बनाए हैं तो यहाँ पे थंबनेल वगैरह भी लगा सकते हैं, इस पर क्लिक करिए, ठीक ना। और आप चाहें तो अपने अनुसार यहाँ पे आपको थंबनेल लगा सकते हैं, चाहे तो अपना यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आप लिख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में क्या लिखना है, इसी जो आपने टाइटल लिखा है ना, इसी को कॉपी कर लीजिए, कॉपी करके डिस्क्रिप्शन में यहाँ से पेस्ट कर दीजिए, ठीक ना। बस अब आपको क्या करना है, जो प्राइवेट है प्राइवेट पे क्लिक करिए, विजिबिलिटी को पब्लिक कर दीजिए और पब्लिक करने के बाद यहाँ से सेव कर दीजिए। आपकी वीडियो पब्लिक हो गई है, काफ़ी लोगों तक पहुँचेगी। लाइक, सब्सक्राइबर और कमेंट जो भी आपका अब आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर वीडियो अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा अच्छे से। बाय बाय दोस्तों।